प्रिय छात्रों नमस्कार, nivasclasses में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको प्रश्नावली 11 के प्रश्न एक से सॉल्व करके बताएंगे। तो जैसा कि प्रश्न एक में दिया गया, यदि 8 किलोग्राम चीनी का मूल्य 240 रुपया तो 12 किलोग्राम चीनी का मूल्य ज्ञात करें। दोस्तों यहाँ प्रश्न आपको अच्छी प्रकार से समझना है। यहाँ दिया गया है 8 किलोग्राम चीनी का मूल्य 240 रुपया, तो आपको ज्ञात करना है 12 किलोग्राम चीनी का मूल्य, ठीक है। तो उससे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है कि पहले 1 किलोग्राम चीनी का दाम ज्ञात कर लेना है, ठीक है। तो चलिए इसको कैसे ज्ञात करते हैं हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो पहले प्रश्न को अच्छी प्रकार से लिख लेते हैं। तो दोस्तों आपको अपने कॉपी पे इसी प्रकार से प्रश्न को अच्छी प्रकार से लिख लेना है। जैसा कि प्रश्न में दिया गया था 8 किलोग्राम चीनी का मूल्य 240 रुपया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ 8 किलोग्राम चीनी का मूल्य दिया गया था, तो आपको पहले 1 किलोग्राम चीनी का मूल्य ज्ञात करना है। तो उसको ज्ञात करने के लिए टोटल 240 रुपया का मूल्य ऊपर लिखना है अंश में और किलोग्राम को नीचे में, ठीक है। और इसको भागा देना है पहले, तो 8 से भागा दीजिएगा 240 में, तो ये 30 बेरी में पूरा पूरी कट जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं आठ तिया चौबीस और जीरो को जीरो, ठीक है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं 30 रुपया आएगा, ठीक है। ये 1 किलो का मूल्य कितना निकल के आ गया, 30 रुपया। इसीलिए आपको यहाँ लिखना है 12 किलोग्राम चीनी का मूल्य, ठीक है। तो आपको 12 किलो कितना हो जाएगा, तो यहाँ 30 गुना 12 ग्राम, ठीक है, 12 कर दीजिएगा। जब इसको गुना कीजिएगा तो 3 गुने 12 करेंगे पहले, तो बारह तिया छत्तीस, ठीक है, और ये जीरो को लगा देंगे जीरो, तो 360 रुपये। दोस्तों यहाँ 12 किलोग्राम चीनी का मूल्य निकल कर आ जाएगा कितना, 360 रुपया, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। तो आपको अपनी कॉपी पे इसी प्रकार से इसको हल करना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार से प्रश्न संख्या 2 को हल करेंगे। तो दोस्तों प्रश्न संख्या 2 में है, किसी व्यक्ति ने एक पुस्तक की 3 प्रतियां 75 रुपये में खरीदी, ठीक है। तो बताइए कि 300 रुपये में वह व्यक्ति पुस्तक की कितनी प्रतियां खरीद सकता है, ठीक है। दोस्तों ये प्रश्न आपको अच्छी प्रकार से समझना है। यहाँ बताया गया है किसी व्यक्ति ने एक पुस्तक की 3 प्रतियां 75 रुपया में खरीदी, किसी व्यक्ति ने, ठीक है, एक पुस्तक की जो है 3 प्रतियां खरीदता है। तो बताइए कि 300 रुपया में वो कितने पुस्तक की प्रतियां खरीदेगा, ये हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए पहले प्रश्न के अकॉर्डिंग कॉपी पे लिख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग आपको इस प्रकार से लिख लेना है पहले कि किसी व्यक्ति 75 रुपये में एक पुस्तक की 3 प्रतियां खरीदता है, जैसा कि ये प्रश्न आपको बुक में दिया गया था, ठीक है। तो 1 रुपये में पुस्तक की प्रतियां कितना होगा, तो दोस्तों तीन बटा पचहत्तर यहाँ करना, चूंकि आपको यहाँ एक पुस्तक की प्रति पहले ज्ञात करना है। यहाँ डायरेक्ट 75 रुपये में दिया गया, तो यहाँ पहले आपको 1 रुपये में ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसीलिए हमें लिखा है तीन बटा पचहत्तर। अब इसको काट दीजिए तो तीन एकम तीन और पच्चीस तिया पचहत्तर, ठीक है, ये 3 बेरी में से कट जाएगा, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा एक बटा पच्चीस पुस्तक की संख्या, ठीक है। अब आपको ज्ञात करना है कि तीन सौ रुपये में पुस्तक की खरीदी गई प्रतियां, यानी कितना खरीदा जा सकता है तीन सौ रुपये में, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ लिख देना है एक बटा पच्चीस, ठीक है, और गुना में तीन सौ, इस तरह से, ठीक है। अब आपको इसको काट देना है, तो ये कटेगा पच पचे पच्चीस, ठीक है, और ये पाँच छक तीस और एक जीरो, ठीक है। अब आपको इस पाँच से पाँच और ये साठ को काटना है, तो बारह पच्चे साठ हो जाएगा, ठीक है। तो एक गुना बारह, इसलिए आपको यहाँ लिखना है बारह प्रतियां खरीदी जा सकती है, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो आपको इसी प्रकार से लिख देना है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों इसी प्रकार से प्रश्न संख्या तीन को हल करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न संख्या तीन में है, यदि तीन दर्जन केले का मूल्य पैंतालीस रुपये है तो बताइए कि साढ़े बाईस रुपये में कितने केले खरीदे जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रश्न बताया गया है ये तीन दर्जन केले का मूल्य पैंतालीस रुपया और यहाँ पे साढ़े बाईस रुपये में कितने केले खरीदे जा सकते हैं, यहाँ पे जो है केलों की संख्या में आंसर पूछ रहा है, ठीक है। तो प्रश्न के अकॉर्डिंग आप समझ गए हैं, यहाँ पे आंसर आपको केलों की संख्या में देना है। तो ये दर्जन को आपको केलों की संख्या में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो एक दर्जन बराबर होता है बारह, ठीक है। तो उसी के सहायता से आपको ये तीन दर्जन को बदल देना है किसमें, संख्या में, किलो की संख्या में, जिससे आपको ये संख्या आराम से इसका आंसर ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये प्रश्न अच्छी प्रकार से समझ गए। अब चलिए इसको हल करके हम बताते हैं। तो प्रश्न के अकॉर्डिंग कॉपी पे हम इस तरह से पहले लिख लेते हैं। तो दोस्तों आपको इसी तरह से अपने कॉपी पे लिख लेना है, जैसा कि प्रश्न में बताया गया था कि तीन दर्जन केले का मूल्य पैंतालीस रुपया है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि दोस्तों एक दर्जन बराबर बारह होता है, ठीक है, यानी एक दर्जन में बारह संख्या होता है। तो बस आपको इसी तरह से कन्वर्ट कर लेना है, तीन दर्जन को कन्वर्ट करना है किसमें, केला की संख्या में, ठीक है, जैसा कि प्रश्न में बताया गया। तो यहाँ पे एक दर्जन बराबर बारह होता है, तो बारह गुने तीन कर लीजिएगा तो छत्तीस केले यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है, जिसका दाम पैंतालीस रुपया। अब आपको यहाँ से एक रुपया में कितने केले खरीदे जा सकते हैं, ये केला की संख्या ज्ञात करना है। तो अब आपको यहाँ लिखना है एक रुपया में, ठीक है, एक रुपया में केले, केले की संख्या बराबर, ठीक है। तो बस आपको क्या कर लेना है, छत्तीस बटा में पैंतालीस, और इसको काटिएगा, जो आंसर आएगा वो आपको एक रुपया किलो की संख्या बराबर ज्ञात हो जाएगा, ठीक है। तो पहले इसको काट लेना है, तो आप यहाँ इसको इस तरह से काट सकते हैं, इस तरह से, ठीक है। नौ चौक छत्तीस और नौ पचे पैंतालीस। अब आपको यहाँ लिख देना है चार बटा में पाँच। दोस्तों एक रुपया में चार बटा पाँच भाग केले की संख्या ज्ञात किया जा सकता है। अब आपको साढ़े बाईस रुपया में कितने केले खरीदे जा सकते हैं, अब उससे आपको हल करना है। तो यहाँ आपको लिखना है साढ़े बाईस रुपया, ठीक है, साढ़े बाईस रुपये में, ठीक है, खरीदे दोस्तों यहाँ पे भाषा पहले लिख लेते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से लिखने के बाद, ठीक है, कि साढ़े बाईस रुपये में खरीदे गए केलों की संख्या बराबर। तो दोस्तों यहाँ एक रुपये में कितना संख्या निकल कर आ गया है, चार बटा पाँच। तो बस आपको यहाँ लिख देना है चार बटा पाँच गुना साढ़े बाईस रुपया, ठीक है, इतना। अब आपको इसको काट देना है, ठीक है, तो इसको काट दीजिए। तो पहले तो यहाँ दशमलव में दिया गया है, तो आप पहले दशमलव उड़ा भी सकते हैं या इसको डायरेक्ट काट भी सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको पहले दशमलव उड़ाने के बाद यहाँ नीचे में सौ आ जाएगा, फिर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ से काट देना है, तो यहाँ आप देख सकते हैं दो दूनी चार और ये दो पाँचे दस और ये पाँच से कट जाएगा ये, ठीक है। तो पाँच चौका बीस और पाँच पचे पच्चीस पैंतालीस, ठीक है। और उसके बाद इसको काटिएगा तो नौ और नौ दूनी अठारह, ठीक है। तो ये आ गया अठारह केले, ठीक है। ये इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आप प्रश्न संख्या तीन भी अच्छी प्रकार से समझ गए। तो इसी प्रकार से प्रश्न संख्या चार को हल करेंगे। तो जैसा कि प्रश्न संख्या चार में आप यहाँ देख सकते हैं, यदि एक छात्रावास में प्रति आठ बच्चों के लिए चावल की खपत चार किलोग्राम है तो तीस बच्चों के लिए चावल की कितनी खपत होगी, ठीक है, ये आपको ज्ञात करना है। तो चलिए आपको पहले प्रश्न को अच्छी प्रकार समझ लेना एक बार फिर से। यदि एक छात्रावास में प्रति आठ बच्चों के लिए चावल की खपत चार किलोग्राम होता है, यानी कि आठ बच्चों का खपत कितना होता है, चार किलोग्राम होता है। तो बताइए कि तीस बच्चों के लिए चावल कितनी खपत होगी, ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए पहले प्रश्न को अच्छी प्रकार से लिख लेते हैं, उसके बाद आपको हम समझाते हैं इसको कैसे हल करना है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग आप अपने कॉपी पे इस तरह से लिख लीजिएगा, जैसा कि प्रश्न में दिया गया था कि प्रति आठ बच्चों के चावल की खपत चार किलोग्राम हो रहा था, ठीक है। तो यहाँ से अब आपको पहले एक बच्चा के चावल की खपत ज्ञात कर लेना है, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है, चार किलोग्राम को अंश के रूप में लिखना है और बट्टे में बच्चों की संख्या को लिख देना है हर के रूप में, ठीक है। अब इसको काटिएगा तो चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है। ये चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो एक बटा दो निकल के आ जाएगा। एक बच्चा पे जो है एक बटा दो की खपत हो रही है, इसीलिए तीस बच्चों के लिए चावल की खपत हो जाएगा। तो आप यहाँ पहले एक बटा दो और गुना में तीस कर लीजिएगा, ठीक है। तो इससे आपको तीस बच्चों की खपत ज्ञात हो जाएगा। तो दो गुने तीस को भाग कीजिएगा तो पंद्रह बेरी में ये कट जाएगा, ठीक है। तो पंद्रह एकम पंद्रह, तो यहाँ आप लिख सकते हैं पंद्रह। तो दोस्तों ये आपका जो है राइट आंसर है। तो नेक्स्ट प्रश्न संख्या पाँच में है, एक हवाई जहाज पाँच घंटे में चार हजार किलोमीटर उड़ता, वह तीन घंटे में कितना उड़ेगा। दोस्तों ये प्रश्न काफ़ी आसान है, ये प्रश्न तो आप अच्छी प्रकार से समझ गए। ये पाँच घंटे में चार हजार किमी उड़ता है, ठीक है। तो आपको ज्ञात करना है तीन घंटे में कितना वो उड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम आपको बताते हैं इसको कैसे हल करना है। पहले प्रश्न को स्पष्ट रूप से लिख लेना है।
तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग आपको इस तरह से लिख लेना है, जैसा कि प्रश्न में बताया गया था एक हवाई जहाज पाँच घंटे में चार हज़ार किमी उड़ता है, ठीक है। तो यहाँ से अब आपको पहले ये एक घंटा का निकाल लेना है, ठीक है। तो दोस्तों एक घंटा में हो जाएगा चार हज़ार बटे के रूप में क्या कर लेना है पाँच घंटा, ठीक है। तो यहाँ पे करना है एक, सॉरी यहाँ पे चार है तो चार हज़ार बटे के रूप में ये पाँच आ जाएगा, ठीक है। अब आपको इसको काट देना है। तो दोस्तों पच्चीस अट्ठी चालीस यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, और ये डबल जीरो तो ये आठ सौ किमी आ जाएगा, ठीक है। तो बस आपको यहाँ आठ सौ किमी पहले लिख लेना है। अब आपको प्रश्न में बताया गया था तीन घंटों में वो कितना उड़ेगा, ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो बस यहाँ आपको क्या कर लेना है तीन गुना आठ सौ, ठीक है। अब इसको गुना कर दीजिए तो ये आ जाएगा अठतिया चौबीस और डबल जीरो, ये चौबीस सौ किमी तीन घंटा में तय करेगा, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ कि आप ये प्रश्न संख्या पाँच भी अच्छी प्रकार से समझ गए हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको पाँच तक का ही सॉल्यूशन मिलेगी। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रश्न संख्या छः से लेकर ग्यारह तक का सॉल्यूशन, ठीक है। धन्यवाद।